Guys welcome back to my YouTube channel once again. आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है, x power fifteen is equal to one hundred twenty five power x। हमें क्या इसमें x का वैल्यू निकालना है, तो चलो इसे सॉल्व करते हैं। सोल्यूशन, सोल्यूशन में हम पहले लिखेंगे गिवन। गिवन जो हमारा क्वेश्चन है इसी को हम लिखेंगे। ये है क्वेश्चन है हमारे पास x power fifteen is equal to one hundred twenty five power x। ये है हमारा गिवन क्वेश्चन। फर्स्ट क्या, ये जो 25 है 125, इसको हम लिख सकते हैं ना फाइव पावर थ्री, वो किसके बराबर है, ट्वेंटी वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के बराबर। तो यहाँ पर हम इसके बदले ये लिखेंगे, तो क्या आएगा, x power fifteen is equal to five power three whole power है अपना x। ये हमने 125 के बदले ये लिखा। यहाँ पर हम इसको रिप्लेस करेंगे, x को यहाँ लाएंगे और थ्री को x की जगह लाएंगे। तो क्या लिखेंगे, x is equal x power fifteen is equal to five power x आएगा और होल पावर थ्री। यह हमने इसको रिप्लेस किया, थ्री को थ्री को x की जगह लाया और x को थ्री की जगह लाया। अब क्या यहाँ पर भी हम लिख सकते हैं ना, x power fifteen है, इसको हम लिख सकते हैं x power five into three, five into three लिख सकते हैं ना इसके बदले। तो यहाँ पर लिखेंगे x power five into three is equal to क्या आएगा, five power x whole power three है। अब क्या करते हैं, यहाँ पर हम एक आइडेंटिटी यूज़ करेंगे, वो कौन सी है, लॉ आइडेंटिटी। अगर यहाँ पर देखेंगे है suppose a power m n है, उसको हम लिख सकते हैं ना ए पावर एम और होल पावर एन, इसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। यहाँ पर हम यही आइडेंटिटी यूज़ करेंगे। तो क्या लिखेंगे, x power three five sorry five whole power three, यहाँ पर हमने ये आइडेंटिटी यूज़ की, इज इक्वल टू क्या आएगा, five power x whole power three. यहाँ पर दोनों साइड पावर सेम है तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। जब इसको हम रूट चढ़ाएंगे और square root and cube cancel out हो जाएगा। यहाँ पर भी सेम यही केस होगा, तो ये दोनों साइड कैंसिल आउट हो जाएगा फिर। तो यहाँ से बच गया x power five is equal to five power x। अब मल्टीप्लाई करते हैं दोनों साइड वन बाई के, किस पर, पावर पे, फाइव पावर एक्स दोनों साइड मल्टीप्लाई करते हैं, ये one divide five power x मार कहाँ, पावर पे, x in x power five into one by five x करेंगे दोनों साइड मल्टीप्लाई, तो five x into one by five x, यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा एक्स और फाइव एक्स, यहाँ पर फाइव फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा। अब क्या बच गया, x power one by x Is equal to five power one by five. तो यहाँ पर जो ये है इसको पावर भी सेम है वन डिवाइड बाई, तो x का वैल्यू फाइव निकल गया हमें यहाँ पर, यहाँ पर हमें x का वैल्यू फाइव निकल गया। अब इसे वेरीफाई करते जो हमें x का वैल्यू निकल गया ये सही है कि गलत इस क्वेश्चन में। अब इसे वेरीफाई करते हैं, हमें कि x के जगह पुट करना है फाइव, तो क्वेश्चन है हमारे पास ये, और इसमें जहाँ पर x है वहाँ पर हम पुट करेंगे फाइव, तो क्या आएगा फाइव पावर फिफ्टीन आएगा, क्योंकि x की जगह हमें पुट किया फाइव, तो पावर है अपना fifteen is equal to one hundred twenty five power क्या आएगा फाइव, तो five power fifteen is equal to यहाँ पर हम लिख सकते हैं ना five power three whole power five है, क्योंकि फाइव पावर हम थ्री जब मल्टीप्लाई करेंगे five time five into three five into five three times वो है किसके बराबर है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के बराबर। यहाँ पर हमने इसको एक्सपोनेंट में लिखा वन हंड्रेड फिफ्टीन को, तो यहाँ पर इनको मल्टीप्लाई हो जाएगा five power fifteen is equal to five power fifteen. ये हमें निकल गया दोनों side same L H S equal to R H S. इसी के साथ ये वीडियो खत्म हो गया। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर करो, अगर चैनल में पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड होगा आपको उसको, आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलेगी। Thank you for watching this video.